जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, होली के बाद आपकी राशि के स्वामी शुक्रदेव की युति राहु के साथ होगी और शुक्र की युति राहु के साथ होने से तुला राशि के लोगों के जीवन में काफी बड़े बदलाव होने वाले हैं। तो हम कह सकते हैं होली के बाद बहुत बड़े बदलावों का संकेत आपके लिए मिल रहा है, जो आपके जीवन के हर एक क्षेत्र पर प्रभाव डालेंगे। तो होली के बाद क्या कुछ खास होने वाला है, इन ग्रहों की युति से किस तरह का प्रभाव आपके जीवन पर होगा और इस शुक्र और राहु के संयोग से आपको क्या कुछ प्राप्त होगा, ये सब कुछ हम इस वीडियो में विस्तार से जानेंगे। इसीलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियां मिलती रहती हैं। तो शुक्र जो है वो अभी मीन राशि में विराजमान है, राहु के मीन राशि में गुरु के साथ वो युति कर रहे हैं। लेकिन 12 मार्च को, होली के बाद 12 मार्च को शुक्र का राशि परिवर्तन होगा और शुक्र आ जाएंगे मंगल की राशि मेष राशि में, जहां राहु पहले से विराजमान है। और राहु को शास्त्रों में, ज्योतिष में असुर की उपाधि दी गई है और साथ में क्रूर ग्रह भी है ये। तो ऐसी स्थिति में 12 मार्च से शुक्र और राहु का एक साथ होना, शुक्र राहु मिलकर आपके जीवन पर यानी तुला राशि के लोगों के जीवन पर किस तरह के प्रभाव देंगे, किस तरह के आपको रिजल्ट इस युति से देखने को मिलेंगे और आपकी राशि के स्वामी यहाँ बैठकर कैसे प्रभाव आपको देंगे, ये सब कुछ हम इस वीडियो में विस्तार से जानने वाले हैं। इसीलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियां मिलती रहती हैं। तो शुक्रदेव आपकी राशि के स्वामी हैं, तुला राशि पर शासन करते हैं और अगर इनकी हम आम जीवन में बात करें तो ये धन देने वाले हैं, समृद्धि देने वाले हैं, भौतिक सुखों की प्राप्ति कराने वाले शुक्रदेव ही माने जाते हैं। प्रेम संबंध और साथ में जो कला प्रेमी है, ये आपके अंदर आपकी कुंडली में कला को भी देखते हैं, यानी आपको कला प्रेमी बनाते हैं। जैसे डिजाइनिंग हो गया, ग्लैमर हो गया, फैशन हो गया या बहुमूल्य रत्न हो गए, लग्जरी चीजें हो गई, इन सभी के कारक शुक्रदेव हैं। इतनी बड़ी-बड़ी चीजें इनके अंदर आती हैं। अब पहली राशि में, मेष राशि में जो शुक्र का गोचर होगा, जो कि मंगल की राशि है, तो ये बहुत बड़े परिवर्तन लेकर आएगा, क्योंकि ये दोनों विपरीत ग्रह माने जाते हैं, शुक्र और जो राहु हैं दोनों ही।
लेकिन इन दोनों में यहाँ एक बहुत अच्छी जो बॉन्डिंग है वो ये है कि शुक्र क्या है, शुक्र राक्षसों के का गुरु हैं और जो राहु हैं वो खुद एक दैत्य हैं और दैत्यों के गुरु हैं। तो इसलिए इनकी बॉन्डिंग जो है ये बहुत अच्छी रहेगी। और यहाँ तुला राशि के लोगों के लिए राहु जो शुक्र है वो पहले भाव के स्वामी है, लगन के स्वामी है और आठवें भाव के स्वामी हैं और अभी आपके सप्तम भाव में विराजमान है। सप्तम भाव जो होता है वो आपके जीवन साथी का होता है, शादी का होता है या बिजनेस में साझेदारी का भी होता है। अब मेष राशि में शुक्र का गोचर आपके प्रेम संबंधों के लिए सबसे ज्यादा अनुकूल रहेगा। सबसे ज्यादा बहुत उत्तम आपको प्रेम जीवन में आपके लिए परिणाम देखने को मिलेंगे। और जो इस राशि के सिंगल जातक हैं उनके लिए तो बहुत अनुकूल साबित होगा, क्योंकि आप इस समय किसी नए रिश्ते की शुरुआत कर सकते हैं। या तो आपके विवाह के प्रस्ताव आएंगे, विवाह की बातें तय हो सकती हैं। इसके अलावा आपके लिए प्रेम विवाह के योग भी बन रहे हैं। शादीशुदा जातक हैं जो इस राशि के, वो अपने शादीशुदा जीवन का भरपूर आनंद उठा पाएंगे। आठवां भाव एक चीज को और दर्शाता है, जो आठवें भाव के स्वामी है ये ये गोपनीयता को भी दर्शाता है। तो इस आठवें भाव के बदलाव के कारण आपका कोई एक्स्ट्रा अफेयर शुरू हो सकता है, इसका आपको ध्यान रखना होगा। और ये आपके अगर आप विवाहित हैं तो वैवाहिक जीवन के लिए बिल्कुल भी सही नहीं होगा। इसके कारण आपकी छवि खराब हो सकती है, आपका रुतबा भी बिगड़ सकता है। तो आपको तुला राशि के लोगों को यहाँ ध्यान जरूर रखना होगा, क्योंकि शुक्र बहुत प्रभावशाली इस दौरान आपके लिए रहेंगे। तो खुद को काबू में रखें और ज्यादा से ज्यादा वक्त अपने पार्टनर के साथ समय बिताने पर करें। सातवें भाव से शुक्र बैठकर आपकी कुंडली के लगन भाव पर भी दृष्टि डाल रहे हैं, यानी अपनी ही लगन पर शुक्र की दृष्टि रहेगी, जिसके प्रभाव से आप अपने व्यक्तित्व पर भी अच्छा खासा ध्यान देंगे। इसके प्रभाव से आप बहुत आकर्षक होंगे, आपकी सेहत बहुत अच्छी रहेगी, आपकी वाणी बहुत अच्छी रहेगी। आप अपने आप को किस तरह से फिट रख सकते हैं या किस तरह से अच्छे दिख सकते हैं, इस पर भी काफी ध्यान देने वाले हैं, यानी अपनी पर्सनालिटी पर आप ध्यान देंगे। उसको इम्प्रूव करने के लिए आप कुछ खर्चे भी करेंगे। और ये एक अच्छी चीज़ है, जब आप अपनी पर्सनालिटी को अच्छा बनाते हैं तो आप काफ़ी कॉन्फिडेंट होते हैं। अपने आप को अच्छा देखकर, अपनी पर्सनैलिटी को देखकर कॉन्फिडेंस आता है। तो इन चीज़ों पर आपको ज़रूर ध्यान देना चाहिए। और शुक्र का ये गोचर आपको इन सभी चीज़ों को करने की हिम्मत भी देगा और इन सभी चीज़ों को करने के लिए आपको प्रेरित भी करेगा। अब मेष राशि मंगल की राशि है।
और मंगल क्रोधी ग्रह कहे जाते हैं, साथ में ये बहुत ही ज़्यादा जल्दबाजी में काम करने के लिए व्यक्ति को प्रेरित करते हैं। तो आपको यही करना है, ये आपकी इच्छाओं को भी दर्शाते हैं, यानी आपके मन में इच्छाओं को बनाते हैं कि आप कौन सी इच्छा आपकी पूरी हो सकती है, अपनी इच्छाओं के पीछे आप भागना शुरू करते हैं। ये मेष राशि, ये मंगल का ये गुण होता है। तो एक तो आपको जल्दबाजी में कोई कार्य नहीं करना है, क्योंकि कोई भी कार्य आपके अगर दिमाग में आता है तो आप उसको जल्दबाजी में करना चाहेंगे, तो थोड़ा सा आपको सोचना है, समझना है, उसके बाद आपको उस कार्य पर ध्यान देना होगा, वरना जल्दबाजी में किया कार्य आपको परेशानी में भी डाल सकता है। इसके अलावा जो मंगल हैं वो जमीनी चीज़ों के कारक ग्रह हैं, तो जमीन से जुड़े हुए जो कार्य हैं, ठेकेदारी का हो गया, प्रॉपर्टी डीलिंग का हो गया, इस तरह के जो कार्य हैं उनके लिए ये समय बहुत अच्छा रहेगा। इस राशि के लोग अगर ऐसे कार्यों से जुड़े हुए हैं तो आपको उनसे लाभ की प्राप्ति होगी। कहीं ना कहीं ये सभी कार्य आपको उत्तम रिजल्ट देकर जाएंगे और खूब धन भी दिलाएंगे। शुक्र का ये प्रभाव, शुक्र का ये गोचर, राहु के साथ शुक्र का होना आपको ऐसी जगहों से धन की प्राप्ति कराएगा जो आपने ना सोची हो, जिनसे आपने कभी रास्ता ही ना चुना हो, ऐसी चीजों से भी धन आ सकता है। तो ऐसी चीजों से धन आएगा। आर्थिक स्थिति काफी मजबूत होगी, अलग-अलग रास्तों के जरिए धन कमाने में कामयाबी मिलेगी। इस राशि के जो नौकरी पेशा जातक हैं उनके लिए भी प्रमोशन के योग बनते हुए दिखाई दे रहे हैं, तो उनके लिए भी ये जो समय होगा ये बहुत ज्यादा मजबूत होगा। तुला राशि के स्वामी हैं शुक्र, और इसीलिए आपके लिए शुक्र को मजबूत करना बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। अगर आप शुक्र के उपाय करते हैं तो सबसे ज्यादा एक तो आपके लगन के स्वामी मजबूत होते हैं, प्रभावशाली होते हैं। दूसरा, अगर वो आपके सातवें भाव में बैठे हैं तो यहाँ पड़ने वाला प्रभाव, आपकी लगन पर पड़ने वाला प्रभाव बहुत अच्छे तरीके से होगा। अब इसके लिए आप क्या कर सकते हैं? सबसे अच्छा जो उपाय है शुक्र को प्रसन्न करने का, शुक्र को मजबूत करने का, वो होता है कि आप इत्र का प्रयोग करें, परफ्यूम, क्योंकि खुशबू जो है, जो अच्छी खुशबू होती है वो शुक्र को बहुत अधिक मजबूत करती है। तो बस एक ऐसा छोटा सा उपाय है, इसको आप करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।